ओम सिरी गने शायनम दोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 18 फरवरी शनिवार के राशी फल के बारे में कि यह दिन मेथुन राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर ने हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मिथुन राशी वालों के लिए शनीवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज आप पिछली कुछ कमियों से सीख लेकर अपनी दिन चरिया में और भेतर सुधार लाने की कोशिस करेंगे जिसमें आप सफल भी होंगे और इस तरह की कोशिस से लोगों के साथ सम्बंदों में आश्चर्य जनक सुधार आ जाएगा दोस्तो आज प्रतिष्ट लोगों से भी मुलाकात लाबदायक और सम्मान जनक रहेगी तथा उनके साथ समय व्यातित करना और सामाजिक गतिविद्यों में भाग लेना आपके व्यक्तित में और अधिक निखार लाएगा आज रुके हुए काम बन सकते हैं उन पर अपना ध्यान अधिक केंद्रित रखें आज घर में कोई मांगलिक कारेशंपन होने की भी संभावना है जिससे परिवार में प्रसंदता का माहौल रहेगा साथ ही आज का समय आपके लिए कुछ नई उपलब्दियों का निर्माण कर रहा है जो की भविस्य में आपके लिए बहुत ही अधिक फायदेबंद साबित होंगी दोस्तो अपनी योजनाओं को सुरू करने से पहले एक बार पुनहें उस पर सोच विचार अवश्य करें आज आपको कोई महतपउन कारे की सूच न मिलेगी उसे नजर अंदाज बिलकुल ना करें दोस्तो आज आपके साथ कुछ ऐसा घटित होने वाला है जिससे आपको लगेगा कि किसी का आसिरवाद आपके उपर है अपने पृतिवाओं को पहचाने और पूरी उर्जा के साथ अपनी दिंचरिया वेकारे प्रणाली पर ध्यान केंद्रित रखें दोस्तो रिष्टेदारों का घर में आज आगमन होगा आपसी मेल मिलाप घर में खुसियां और सुकून लेकर आएगा साथ ही किसी परिवारिक व्यक्ति की किसी भेतरीन उपलब्दी पर घर में आज जसन का माहूल भी होगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आज वरिष्ट तथा अनुबवी लोगों से सला लेने में आप परेज ना करें उनका मार्ग दर्शन वे सयोग आपके मनोवल को और अधिक बढ़ाएगा व्यर्थ की बाहरी गतिविद्यो में समय नश्ट आप ना करें नकारात्मक प्रवर्थी के लोगों से दूरी बना कर रखें वे आपको आपके लक्षे से भटका सकते हैं और किसी प्रकार का आर्थिक लुकसान और मान हानी की भी आज संभाव ना हैं वे ध्यारती अपनी पड़ाही के प्रती और अधिक ध्यान केंद्रित रखें आज खर्चों की बहुत अधिकता रहेगी इससे आर्थिक इस्तिती डगमगा सकती है इसलिए बजट बनाकर चलना जरूरी है कभी-कभी आपका एहम और क्रोध पूर्ण श्वयभाव परिस्तितियों को दूसित कर सकता है इस बात का आप ध्यान अवश्य रखें दोस्तो साथ साथ अपने सुब चंतकों पर किसी भी प्रकार का विचार विमर्ज करने से उचित हल प्राप्त हो सकता है घर के बड़े बुजर्गों की देखवाल में भी समय व्यतित करना आवशक है भूमी संबंदित कारों को लेकर कागजातों में कोई दिक्कत आज आ सकती है परन्तु जरासी भी समझदारी और समझ बूज से काम बहुती आसानी से बन जाएंगे आज रूपे पैसे का लेंदेन ना ही करें तो अच्छा है दोस्तों अपने बजट को ध्यान में रखकर आप खर्च करें कोई पैत दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसी रहने वाली हैं दोस्तों परिवार के साथ मनुरंजन संबंदित कारों में समय आज व्यतित होगा प्रेम संबंदों में भी नजदी की आएंगी आपकी व्यस्तता के कारण जीवन साती का परिवार के लिए धुरता आएगी पती-पतनी के संबंद खुशनुमा रहेंगे। दोस्तो बात कर लेते हैं आपका वैवेशाय केरियर क्यासा रहने वाला है। सरकारी सेवारत व्यक्तियों के ऊपर अतिरिक्त कार्य भार रहेगा। आप अपनी योग्यता वै काबलियत द्वारा अपने प्रतिष्ठान में कुछ बदलाव लाने की कोशिस करेंगे और उसमें आप सफल भी रहेंगे। कुछ नए जन संपर्ग भी आज इस्थापित होंगे। आफिस में बॉस वै अधिकारी आपके काम से संतुष्ठ रहेंगे। वैवसाइक गतिविद्यों को सुचारों रूप से चलाने के लिए करमचारियों के सुझाव को आप अधिक ध्यान में रखें। जिससे आप बहतरीन निर्न ले पाएं। दोस्तों नौकरी में आप अपने काम के प्रती किसी भी प्रकार की लापरबाई ना वरतें। वैवसाइक गतिविद्यों में सुधार आएगा। करमचारियों के प्रती आपकी उधारता वै उत्तम वहवार उनकी कारे छमता को और भी अधिक बढ़ाएगा। दोस्तों साथी साथ कारे छित्र में आप सभी गतिविद्यों को सुचारों रूप से नियंत्रित करेंगे। अपनी कारे प्रणाली दूसरों के सामने जाहिर ना करें। कोई इसका नाजायज फायदा उठा सकता है। नोकरी पेशा व्यक्तियों की उनके उच्छित काम के लिए तारीफ और साख बनेगी जिससे उनका मन काफी प्रसन रहेगा। दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका सौस्थ कैसा रहने वाला है। दोस्तों आज आपका स्वास्थ बहुती अच्छा रहेगा। परंतु जादा काम के दवाब की बज़े से पैरों में दर्द और ठकान महसूस हो सकती है इसलिए आप सैयमित दिन चरिया रखे इसके लिए दोस्तों आप अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए रोजाना योग करें वैयाम करें स्वस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश रुपाय क्या हैं दोस्तों आज आप इशनान आदिश निर्वत्र होने के बाद भगवान शनिदेव का इसमरन करते हुए पीपल के वरक्ष के नीचे एक सरसो के तेल का दीपक चलाएं और उस दीपक में आप कुछ दा आपको सीग रही सुब फलो की प्राप्ति होंगी और आपके समस्त कर रहें भगवान शनिदेव के आश्रवास से बहुत आसानी से बनते चले जाएंगे दोस्तो भगवान शनिदेव का शिरवाद आपको प्राप्तो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैर शनिदेव अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद